जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel A S S education के एक और शानदार वीडियो में। आज की शानदार वीडियो में आप सभी को करुण रस की परिभाषा बताने वाले हैं और एवं उदाहरण और स्पष्टीकरण, जो कि हर बार बोर्ड पेपर में पूछा ही जाता है। दो नंबर का यह क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक, सिर्फ आपको एक पेज लिखना है और आपके बोर्ड पेपर में दो नंबर पूरा अच्छे से मिलने वाला है। जैसा कि हमने वीर रस की परिभाषा दे दी है, ठीक, उदाहरण भी बताया है, तो वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से देख लीजिएगा। हास्य रस का भी आप सभी को वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लिंक मिल जाएगी, वहां से देख लीजिएगा, अच्छे से तैयार कर लीजिएगा, क्योंकि दो दो नंबर का पूछा जाता है, तो आप अच्छे से तैयार किए रहेंगे तो आप अच्छे से बोर्ड पेपर में करके आएंगे। ठीक, तो प्लीज चैनल पर भाई नए आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आपके लिए हम इतना करते हैं, मेहनत करते हैं, तो आपका भैया फर्ज बनता है थोड़ा सा बस आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और एक लाइक कर दीजिए, प्यारा सा एक कमेंट कर दीजिए, ठीक, ताकि आप सबके लिए भी हमारा प्यार बना रहे और हम भी सोचे कि हाँ अच्छा वीडियो बना रहे हैं। ठीक, तो भैया आपकी परिभाषा जो करुण रस की जो परिभाषा होगी, करुण रस का अस्थाई भाव शोक होता है। करुण से ही समझ में आ रहा है कि इसका जो अर्थ होगा वो क्या होगा, शोक होगा। ठीक, शोक होगा। शोक नामक अस्थाई भाव जब विभव, अनुभव और संचारी भाव से सहयोग करता है तब क्या होता है भैया कि करुण रस की निष्पत्ति या उत्पत्ति होती है। बात आपको क्लियर हो गई होगी कि करुण रस कहां से उत्पन्न होता है, जब शोक शब्द नामक अस्थाई भाव संचारी भाव से सहयोग करता है तब करुण रस का उत्पत्ति होती है। ठीक, बात आपको क्लियर हो गई। फिर से एक बार समझ लेते हैं कि करुण रस अस्थाई भाव शोक है, करुण रस का अस्थाई भाव शोक है। शोक नामक अस्थाई भाव जब विभव, अनुभव और संचारी भाव से सहयोग करता है तब करुण रस की निष्पत्ति होती है। ठीक, बात आपको इतनी क्लियर हो गई होगी। ठीक, उदाहरण इसको लिखना है किस तरीके से, मणि खोए भुजंग सी जननी, मणि खोए भुजंग सी जननी, फन सा पटक रही थी शीस, शीस, फन सा पटक रही थी शीस, अंधी आज बनकर मुझको किया न्याय तुमने जगदीश। भैया आपको इस तरीके से उदाहरण भी लिख देना है। बात आपको क्लियर हो गई होगी कि इस तरीके से आपको उदाहरण लिख देना है। ठीक, अब इसका लिखना क्या है, स्थायी भाव, स्थायी मतलब कि इसका स्पष्टीकरण। स्पष्टीकरण में आपको करना क्या है कि स्थायी भाव लिखना है। स्थायी भाव इसका क्या है भैया, शोक है। ठीक, अब विभव में लिखना है, विभव में आलंबन श्रवण, आलंबन में लिखना है श्रवण कुमार से लिया गया है। ठीक, उसके बाद खास है आश्रय, इसका क्या है, पाठक, जो पाठक हैं उससे आश्रय रखते हैं। ठीक, ग में है उदा उदादीपन, उदादीपन किससे है, दशरथ की उपस्थिति में। जब दशरथ ने श्रवण कुमार के माता, श्रवण कुमार को तीर मारा था, तब उसके बाद श्रवण के माता पिता के पास दशरथ जी ने क्या लेकर गए थे? जल लेकर गए थे। तो वहां पर जब उन्होंने श्रवण कुमार की सारी कहानी बताई, तब वहां पर यह उदाहरण उन्होंने कौन दिया था? उनकी माता और पिताजी ने, ठीक, श्रवण कुमार के। ठीक, अनुभव क्या है? सिर का पटकना। अनुभव इसमें क्या किया जा रहा है? सिर का पटकना। संचारी भाव क्या है? विषाद, स्मृति, प्र, प्रलप आदि। ठीक, प्रलप आदि। इस तरीके से यहाँ पर संचारी भाव की उत्पत्ति की गई है। ठीक, तो इस तरीके से आप करुण रस की भी परिभाषा एवं स्पष्टीकरण एवं उदाहरण को लिखेंगे तो आपके पूरे के पूरे दो नंबर मिल जाएंगे। ठीक, यह बोर्ड पेपर में पूछा ही जाता है, हर बार पूछा जाता है। आप चाहे प्लास्टिक सेट उठाकर देख लीजिए या फिर आप मॉडल पेपर ही देख लीजिए, उसमें जरूर हास्य रस, करुण रस या फिर वीर रस की परिभाषा लिखने के लिए जरूर आता है। ठीक, तो आपको उम्मीद करता हूं वीडियो पसंद आई होगी, तो लाइक करिएगा, दोस्तों तक जरूर शेयर कीजिएगा। मिलते हैं और किसी मजेदार वीडियो में, तब तक के लिए thank you, take care, good bye, जय हिंद।